Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number four. A shop selling sewing machines offers 3% discount on all cash purchases. What cash amount does a customer pay for a sewing machine, the price of which is marked as rupees 650? मतलब क्या कर रहा है कि एक शॉप सेलिंग sewing machine, मतलब एक शॉप है जो सेल कर रही है sewing machine, मतलब कि वो सीने वाली मशीन, ठीक है। ऑफर्स, वो क्या कर रही है, एक ऑफर दे रही है थ्री परसेंट डिस्काउंट का, ठीक है, करेगी थ्री परसेंट डिस्काउंट मिलेगा ऑन ऑल कैश परचेजेज, मतलब कि जो कैश से परचेज करेंगे उनको थ्री परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो व्हाट कैश अमाउंट, कितना कैश अमाउंट जो है एक कस्टमर पे करेगा for the sewing machine, sewing machine के लिए, the price of which is marked as, तो उसके लिए जो प्राइस जो है मार्क्ड हुई है, मतलब कि मार्क्ड प्राइस दे दिया है यहाँ पर सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। उस sewing machine पर मार्क्ड प्राइस है रुपीज़ सिक्स हंड्रेड फिफ्टी, मतलब उस पर लिखा हुआ है इसे, तो थ्री परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। तो बताइए कस्टमर को कितना पे करना पड़ेगा। इसका मतलब कि सेलिंग प्राइस पूछ रहा है, मतलब कि जो वो शॉप जिसकी होगी वो जो सेल कर रहा है उसका सेलिंग प्राइस क्या होगा, कस्टमर जो पे करेगा जितना उसका अमाउंट क्या होगा, वो वही होता है। तो यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे वही solution. We know that, we know that, uh, cash amount paid by the customer, okay, paid by the customer is equal to selling price SP of the sewing machine. ये आपको पता होना चाहिए कि कस्टमर जो इतना पे करेगा वो एसपी ही पे करेगा sewing machine का, SP of the sewing machine, मतलब कि कुल मिलाकर के हमें एसपी निकालना है। तो हम फॉर्मूला जानते हैं एसपी निकालने का, तो एसपी बराबर क्या होता है जब एमपी दिया हो तो SP of the, so the SP of sewing machine, sewing machine equal to क्या हो जाएगा, SP of sewing machine equal to हो जाएगा MP in bracket hundred minus discount percent, discount percent upon hundred, इतना होता है। एमपी कितना दिया हुआ है, दे दिया है कि सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है, यहाँ लिख लेंगे सिक्स हंड्रेड फिफ्टी, फिर हो जाएगा हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट कितना है, थ्री परसेंट अपान हंड्रेड, तो ये आपका हो जाएगा six hundred fifty multiplied by, यहाँ माइनस करेंगे मिलेगा आपको ninety seven upon hundred, zero zero cancel हो गया, फाइव टू जा टेन एंड फाइव से करेंगे फाइव वन जा फाइव, वन बचा फिफ्टीन हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। तो थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे और टू से डिवाइड करना पड़ेगा यहाँ पे, तो पहले थर्टीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन का वन नाइन हो गया carry over and thirty nine जा one hundred seventeen, one hundred seventeen में नाइन ऐड करेंगे तो मिलेगा one hundred twenty six, one hundred twenty six, okay. और यहाँ पे टू अपान टू रहेगा। अब टू से डिवाइड कर देंगे, डेसिमल में निकलेगा कुछ, टू वन जा टू, यहाँ से कटेगा टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, फिर टेन में जब आएगा पॉइंट जीरो बढ़ा करके पॉइंट बढ़ाएंगे टेन मिल जाएगा, टू फाइव जा टेन, मीन्स मिलेगा six hundred thirty point five. यहाँ जीरो बढ़ा लेते हैं क्योंकि पॉइंट फाइव रखने पे कुछ पता नहीं चलता है, यहाँ पे फाइव जीरो बताने का मतलब हो जाता है फिफ्टी पैसे, है ना। तो six hundred thirty point five zero rupees, this will be your answer. तो यही आपका क्या होगा, एसपी होगा sewing machine का, जो इक्वल होगा कस्टमर के पेमेंट का, पेमेंट मतलब कस्टमर जितना पेमेंट करेगा, जितना अमाउंट वो देगा उस sewing machine को खरीदने के लिए, वह एसपी ऑफ sewing machine के बराबर होगा और वो होगा six hundred thirty point five zero rupees, means six hundred thirty और फिफ्टी पैसे। Thank you so much for watching. यदि आप मेरे से जुड़ना चाहते हैं तो आपको फेसबुक पर यदि आप हैं तो वहाँ पर मेरे इसी नाम से, जो चैनल का नाम है उसी नाम से एक ग्रुप है और एक पेज भी है, तो वहाँ ज़रूर जाएं और लाइक करें और मेरे से जुड़ें। और वहाँ पे मैं लाइव क्लास भी लेता हूँ, तो उस पर यदि आपको कोई डाउट रहेगा तो वहाँ पे मैं कभी-कभी संडे को और लाइव क्लास में आपको कुछ डाउट क्लियर कर सकता हूँ। Okay, thank you so much for watching, bye.